जब मनवा घबराए राह नजर न आए, जब मनवा घबराए राह नजर न आए, प्रश्नों का पिटारा लाए ये उलझन सुलझाए, प्रश्नों का पिटारा लाए ये उलझन सुलझाए, बेमिसाल खुशियों से भर जाएँगे जनाब। Achhe Sawal Sache Jawab.
मैं रूना साव प्रसाद हूँ, कालिम्पोंग निवासी, डॉक्टर ग्राहम होम्स की सहायक, हिंदी की सहायक शिक्षिका हूँ। सर, मेरा प्रश्न है कि आजकल के युग में बच्चों को अनु विद्यालय में किस तरह से अनुशासित रखा जा सकता है, क्योंकि इस दौर में बच्चों को अनुशासित रखना बहुत कठिन काम हो चुका है। लेकिन आज के इस आज के इस दौर में बच्चों को हंड्रेड परसेंट अनुशासित बनाने की कोशिश करते हैं हम लोग, लेकिन फिर भी बच्चे जो है वो अनुशासित नहीं हो पा रहे हैं। किस तरह से बच्चों को हम अनुशासित बना सकते हैं?
आपके द्वारा पूछा गया यह जो क्वेश्चन है वो आमतौर पर शिक्षण जगत के अंदर मेजोरिटी टीचर्स का बनता जा रहा है। एक समय ऐसा था जो विद्यार्थियों को शिक्षकों के प्रति गुरुजनों का भाव था, हाँ, जो गुरु मतलब श्रद्धा का भाव था, और इस कारण क्लासरूम में एंटर होने के साथ ही पूरे क्लास के अंदर एक सन्नाटा छा जाता था। लेकिन अभी वर्तमान समय हम सभी देख रहे हैं कि दिन प्रतिदिन बच्चों के अंदर जैसे जैसे इंफॉर्मेशन बढ़ती जा रही है, उसका आईक्यू बढ़ता जा रहा है, उसके अंदर अनेक प्रकार की और भी क्वालिटीज बढ़ती जा रही हैं। तो इस कारण एक ये हो गया है कि कहीं उनका ईगो भी बढ़ गया है, जिस कारण बड़ों के प्रति जो रिस्पेक्ट, रिगार्ड आदि होना चाहिए वो कम होता जा रहा है। अब ये तो प्रॉब्लम है, लेकिन उसका सॉल्यूशन भी तो है। संसार के अंदर हर एक प्रकार के प्रश्नों के उत्तर अवश्य हैं। प्रश्न तो आएँगे, वो बादल की तरह होते हैं, लेकिन हर बादल का समाधान मात्र एक सूर्य है। उसी प्रकार हर एक प्रश्नों का समाधान भी कहाँ न कहाँ एक तौर पर अवश्य मिल जाता है। मैं ये कहना चाहूँगी कि विद्यार्थियों को अनुशासित करने के लिए कायदा काम नहीं करेगा, हमारा जोर से कहा हुआ आवाज़ भी काम नहीं करेगा।
हम उनको अगर दंडनीय रीत से चलाएँगे, कोई ना कोई पनिशमेंट देंगे तो भी नहीं चलेगा। विद्यार्थियों को अनुशासित करने के तीन मार्ग हैं, आप जो भी चॉइस करें। सबसे पहला वह है प्यार, उन्हों के प्रति रिस्पेक्ट और रिगार्ड। जब किसी भी व्यक्ति को प्यार से, स्नेह से और भावनात्मक रीति से चलाया जाता है ना, तो तुरंत तो उसका रिजल्ट नहीं मिलता, लेकिन लंबे तौर के बाद उसका ठोस प्रमाण हमारे सामने अवश्य आता है, जहां स्नेह और प्यार में निस्वार्थ भावना मिल जाती है, बिना अपेक्षा का, कोई स्वार्थ के बिगर का। जब वो प्यार उन्हों के प्रति हमारा बढ़ता है तो उन्हों के प्रति भी हमारे दिल के अंदर से जो गुड विशेस निकलती हैं तो उसका रेस्पॉन्ड आता है। क्या रेस्पॉन्ड आता है कि उन्हों के अंदर भी, क्योंकि हर एक विचारों का रिफ्लेक्शन मात्र है, हम जब उसको क्रोध की नज़र से, घृणा की नज़र से, उनकी वीक पॉइंट को देख करके उनको हम हैंडल करते हैं, तो वहाँ से भी वही नेगेटिव एनर्जी हमारी ओर आती है। लेकिन जब हम उन्हों के प्रति शुभ भावना से और पॉजिटिव एटीट्यूड से देखते हैं तो उन्हों के अंदर भी सकारात्मकता क्रिएट होती है। तो पहला रास्ता है प्यार, दूसरा रास्ता है पॉजिटिविटी। उन्हों के अंदर जो जो अच्छाइयाँ हैं उनको सोच में लाए, उनको अपने व्यवहार में लाए और उनको अपने शब्दों में भी लाए कि आप कितने अच्छे हो, रेगुलर आते हो, अच्छी तरह से पढ़ते हो, बस थोड़ी सी इस बात को आप ठीक कर लीजिए। तो मैं समझती हूँ कि इससे उन्हों को अनुशासित करना वो बेहतर होगा। और तीसरा सबसे अच्छा रास्ता वो है उन्हों के प्रति प्रेयर। प्रेयर कहो, meditation कहो, उन्हों के प्रति प्रतिदिन किया हुआ राजयोग का अभ्यास, वो उनके ब्रेन के अंदर जाकर के उनके सबकॉन्शियस माइंड को टच करता है। एक होते हैं अनकॉन्शियस, दूसरे होते हैं सबकॉन्शियस और तीसरा होता है कॉन्शियस। आपके सामने वो जागृत अवस्था में है, लेकिन जब वो सोए हुए होते हैं, सुन्न होते हैं, तब उनका सबकॉन्शियस माइंड वेरी एक्टिवेट होता है। और उस समय अगर उनको हम पॉजिटिव वाइब्रेशन देते हैं, और यही पॉजिटिव वाइब्रेशन कि आपके अंदर भगवान ने बहुत अच्छे सद्गुण रखे हैं, परमात्मा आपके द्वारा कोई बहुत अच्छा कार्य कराना चाहता है, बस मात्र और मात्र वो आपसे डिसिप्लिन, शिस्त की अपेक्षा रख रहा है। ऐसे जब हम सकारात्मक मोड पर आकर के उन्हों के प्रति meditation करते हैं तो अवश्य ही उन बच्चों के अंदर वो अनुशासन प्रियता बढ़ती जाती है। वो एक दो को कहेंगे, आपको नहीं कहना पड़ेगा, वो बच्चे आपस में एक दो को कह देंगे, देखो अभी इस टीचर का पीरियड है, शांति से रहना है, वो टीचर बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छी है, उसके क्लास में हमें बड़ा शिस्त से बैठना है। तो ये सब बातें अगर हम साथ में लेकर चलते हैं तो बच्चों को अनुशासित करना कोई बड़ी बात नहीं है।